ओम शांति। आज 14 सितंबर 2021 है और आज के बाबा के साकार रूप से चले हुए मधुर महावाक्यों को स्पष्ट करेंगी आदरणीय आशा दीदी। ओम शांति दीदी।
ओम शांति।
बाबा ने कहा, मीठे बच्चे, अपना सच्चा सच्चा चार्ट रखो तो अवस्था अच्छी रहेगी, चार्ट रखने से कल्याण होता रहेगा।
बाबा ने हम बच्चों को एक विधि बताई है जिससे सदा उन्नति होती रहे, वह चार्ट लिखना। हम लोग कुछ दिन रखते हैं फिर भूल जाते हैं। कभी चार्ट रखते हैं, देखते हैं अपना चार्ट अच्छा नहीं है तो तंग होकर के भी छोड़ देते हैं, सुधार तो हो नहीं रहा। कभी जल्दीबाजी इतनी होती है तो नहीं लिखते हैं। लेकिन हमारी दादी रतन मोहिनी आज भी डेली चार्ट लिखती है, कितने वर्षों की है, डेली अपना चार्ट लिखती है। और गुलजार दादी कहा करते थे, चलो अगर आप लिख नहीं सकते हो कम से कम चेक तो करो। ऐसे नहीं सीधे बिस्तर पर गए और ओम शांति, चार्ट चेक करके फिर सो, तो आपको नींद भी अच्छी आएगी और सवेरे का आपका अमृत वेला भी ठीक होगा।
प्रश्न है, कौन सी स्मृति पुरानी दुनिया से सहज ही किनारा करा देती है? अगर ये स्मृति रहे कि हम कल्प कल्प बाद बाप से बेहद का वर्षा लेते हैं, अभी फिर से हमने शिव बाबा की गोद ली है वर्षा लेने के लिए, बाबा ने हमें अडॉप्ट किया है, हम सच्चे सच्चे ब्राह्मण बने हैं, शिव बाबा हमें गीता सुना रहे हैं, ये स्मृति पुरानी दुनिया से किनारा करा देगी।
पुरानी दुनिया से किनारा करने की विधि बाबा कहता है कि अब तो भूलना पड़ेगा।
बाबा ने कहा, तुम बच्चे यहाँ बैठे हो तो शिव बाबा हो, शिव बाबा की याद में तो तुम जानते हो वो हमको सुख धाम का मालिक फिर से बना रहे हैं। बच्चों की बुद्धि में अंदर कितनी खुशी होनी चाहिए। यहाँ बैठे बच्चों को ख़जाना मिलता है ना। अनेक प्रकार के कॉलेजों में, यूनिवर्सिटीज़ में किसी की भी बुद्धि में ये बातें नहीं रहती। तुम ही जानते हो कि बाबा हमें स्वर्ग का मालिक बना रहे हैं।
इसमें तीन बातें आई हैं।
बाबा ने कहा, एक तो जब तुम पढ़ते हो तो तुमको ये याद रहे कि हम किस लिए पढ़ रहे हैं, सुख धाम में जाने के लिए पढ़ रहे हैं, उसका मालिक बनने के लिए पढ़ रहे हैं। तो एक तो अपनी वो स्मृति रहे। दूसरा बाबा ने कहा कि कितना नया नया खजाना मैं देता हूँ, तो खजाना जब बच्चा पाता है तो भी खुशी होती है। और तीसरा बाबा ने कहा कौन पढ़ाता है, उसकी स्मृति रहे।
बाबा ने कहा कि हम सच्चा सच्चा गीता का पाठ सुन रहे हैं। हम बाबा से फिर से राजयोग और ज्ञान बल से वर्षा लेते हैं। ऐसे ऐसे ख्यालात अंदर में आने चाहिए ना। बाप भी आकर खुशी की बातें बतलाते हैं ना।
बाबा आकर के खुशी देते हैं, जो खुशी होती है प्राप्ति से। तो जब हमको ये रियलाइजेशन होती है, उसका नशा चढ़ता है, तब हम बच्चे खुशी में रह पाते हैं।
तुम जानते हो हम ही सुख धाम के देवता थे, सतो प्रधान थे। हरेक को सतो प्रधान से तमो प्रधान में आना ही है। बच्चों को यहाँ बैठने समय तो और ही मज़ा आना चाहिए, याद आना चाहिए।
हम्म।
बाप को ही सारी दुनिया याद करती है, हे लिबरेटर गाइड, हे पतित पावन आओ। बुलाते तब हैं जबकि रावण राज्य में है, सतयुग में थोड़ी बुलाते हैं। ये बातें बड़ी सहज समझने की हैं।
बाबा कहते हैं अंडरस्टूड है, कॉमन सेंस है। आप अगर बुला रहे हो पतित पावन को, लिबरेटर को, गाइड को, तो वो कब आएगा? सतयुग में तो ये सब चीज़ें नहीं है। सतयुग में तो हम पावन हैं, अभी पतित हैं तब तो उसको पुकार रहे हैं, पतित पावन आओ। फिर बाबा ने कहा लिबरेटर, तो वहाँ पर कोई बंधन ही नहीं है सतयुग में। बंधन कब है? कलयुग में है, इसलिए हम छूटना चाहते हैं, लिबरेटर आओ। गाइड भटके हुए सतयुग में तो नहीं है, अभी भटके हुए थे तो गाइड को पुकारते हैं। तो इसलिए बाबा ने कहा ये साधारण बातें हैं, सहज बातें हैं।
बाबा ने कहा पतित जरूर दुखी होंगे, सतो प्रधान सुखी, तमो प्रधान दुखी होते हैं। इन देवताओं का कितना सतोगुणी स्वभाव है। यहाँ मनुष्यों का कलयुगी तमोगुणी स्वभाव है। बाकी हाँ, मनुष्य नंबरवार अच्छे व बुरे होते हैं। सतयुग में ऐसे कभी नहीं कहेंगे कि ये खराब है, ये ऐसा है। वहाँ बुरे लक्षण होते ही नहीं, वो है ही दैवी संप्रदाय। हाँ, साहूकार और गरीब हो सकते हैं।
ये बाबा ने बताया कि वहाँ ना तो पतित है, ना तमो प्रधान है, ना अपवित्र हैं, ना ही विकारी हैं, लेकिन एक चीज़ ज़रूर है, वो बाबा ने कहा कोई साहूकार और कोई थोड़ा कम, वो पढ़ाई पर डिपेंड करता है। जो ज़्यादा पढ़ेगा साहूकार होगा, नहीं पढ़ेगा तो जाकर के साधारण पद पाएगा।
बाबा ने कहा शिव और शंकर इकट्ठा कर दिया है तब बैल दे दिया है। तो बाप कहते हैं तुमको कितना खुशी होनी होना चाहिए, हम बाप के बने हैं। बाप भी कहते हैं तुम हमारे हो। बाप को पद पाने की खुशी नहीं है। टीचर तो टीचर है, उनको पढ़ाना है।
हम्म, बाबा कहते तुम मुझे याद करते हो, मेरी महिमा करते हो, तो मुझे उसके नहीं, मेरा तो काम है टीचर का, मेरा तो काम ही है तुमको सदगति देना और पढ़ाना।
अभी तुमको अति इंद्रिय सुख भासता है जब हमने तुमको अडॉप्ट किया। अडॉप्शन तो किस्म किस्म की होती है, पुरुष भी कन्या को अडॉप्ट करते हैं। तो बाबा ने कहा अभी तुम समझते हो शिव बाबा ने हमें अडॉप्ट किया है। दुनिया में इन बातों को नहीं समझते। गुरु की अडॉप्शन कितनी फर्स्ट क्लास है, ये फिर है ईश्वर की अडॉप्शन, आत्माओं को अपना बनाने की।
हम्म,
अभी तुम बच्चों ने सबकी अडॉप्शन को देख लिया। सन्यासियों के होते हुए भी गाते रहते हैं, हे पतित पावन आओ, आकर हमको अडॉप्ट कर पावन बनाओ। फिर बाबा ने कहा,
ये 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 भी बाबा कहते समझने वाली बात है। कोई बच्चा अगर बड़े के पास अडॉप्ट होता है तो उसको खुशी होती है। तो ये भी तुम बच्चे समझते हो कि हम किसके पास अडॉप्ट हैं, किसने हमको अडॉप्ट किया है।
श्रेष्ठ ते श्रेष्ठ सतयुग स्थापन करने वाला शिव बाबा हमको श्रेष्ठ देवता विश्व का मालिक बनाते हैं। श्री श्री शिव बाबा हमको श्री बनाते हैं। श्री श्री सिर्फ एक को ही कहा जाता है। देवताओं को श्री कहा जाता है क्योंकि वो पुनर्जन्म में आते हैं ना। वास्तव में श्री विकारी राजाओं को भी नहीं कह सकते हैं।
श्री माना श्रेष्ठ, श्रेष्ठ बनते हैं श्रीमत से। तो श्रीमत के द्वारा जो श्रेष्ठता है, अगर वो जीवन में दिखाई नहीं देती है तो उनको श्री का टाइटल नहीं दिया जा सकता है।
तो बाबा ने कहा कि जो द्वापर युग के राजाएँ हैं, उनको भी श्री का टाइटल नहीं दे सकते हैं। आजकल तो श्री श्री 108 पता नहीं कितना लगा लेते हैं लोग।
तो जो बाबा ने कहा कि श्री श्री केवल एक को कहा जाता है और देवताओं को श्री कहा जाता है क्योंकि वो पुनर्जन्म में आते हैं।
क्यों बाबा ने बताया श्री श्री अर्थात श्रेष्ठ श्रेष्ठ बनाने वाला, इसे डबल श्री है वो।
और जो पुनर्जन्म में आ रहा है, जिसकी श्रेष्ठता घट रही है, उसके आगे सिंगल श्री।
वो श्री है, श्री। हाँ।
अभी तुम्हारी कितनी विशाल बुद्धि होनी चाहिए। तुम जानते हो हम इस पढ़ाई से डबल सिरताज बनते हैं। हम ही डबल सिरताज थे, अभी तो सिंगल ताज भी नहीं है, पतित है ना। बाबा ने कहा शिव बाबा को याद करना चाहिए तो पतित से पावन बन स्वर्ग के मालिक बन जाएँगे, इसमें कोई तकलीफ की बात नहीं है। यहाँ तुम स्टूडेंट बैठे हो, वहाँ बाहर मित्र संबंधियों आदि के पास जाने से स्टूडेंट लाइफ भूल जाती है। माया का फोर्स है। हॉस्टल में रहने से पढ़ते अच्छा है, बाहर आने जाने से संग दोष में खराब होते हैं। यहाँ से बाहर जाते हैं तो फिर स्टूडेंट लाइफ का नशा गुम हो जाता है। बाबा ने कहा पढ़ाने वाली ब्राह्मणियों को भी वहाँ बाहर में इतना नशा नहीं रहेगा जितना यहाँ रहता है, रहेगा। ये हेड ऑफिस मधुबन है।
क्यों क्यों सब दौड़ते हैं मधुबन? उसका कारण यही है कि जो अवस्था, जो प्राप्ति, जो सुख वहाँ मिलता है वो और तो कोई जगह नहीं मिलता। यहाँ पर आते हैं धंधा धोरी याद रहता है, यहाँ पर आते हैं तो और प्रकार की बातें भी आती हैं। मधुबन में होते इन सब बातों से फारिग है।
बाबा ने कहा कोई तो सारे दिन में शिव बाबा को याद भी नहीं करते, शिव बाबा के मददगार नहीं बनते। शिव बाबा के बच्चे बने हो तो सर्विस करो, अगर सर्विस नहीं करते तो गोया वो कपूत बच्चे हैं। बाब बाबा तो समझते हैं ना, इनका फर्ज है कहना मुझे याद करो, फॉलो करो तो बहुत बहुत कल्याण है। विकारी संबंध तो भ्रष्टाचारी हैं, उनको छोड़ते जाओ, उनसे संग नहीं रखो। बाप तो समझाते हैं परंतु किसकी तकदीर में तो हो।
बाबा कहते हैं, बाबा हम लोग को हमेशा संग के रंग के ऊपर समझाते हैं। संग का रंग जो है वो खराब भी कर देता है, संग का रंग जो है वो चढ़ा भी देता है। अपने संग की संभाल करने।
बाबा ने कहा कि बाबा की सर्विस में जो विघ्न डालते हैं वो सजाओं के लायक हैं। बाप की सर्विस में बाधा डालते हैं जिसका राइट हैंड धर्मराज है।
फिर बाबा ने कहा, अपने साथ प्रतिज्ञा करो, क्योंकि बाप की याद से ही तुम पावन बनेंगे, नहीं तो नहीं। बाप प्रतिज्ञा कराते हैं, करो न करो तुम्हारी मर्जी, जो करेगा सो पाएगा।
तुम्हारी मर्जी,
बहुत हैं जो प्रतिज्ञा करते हैं फिर भी बुरे काम करते रहते हैं।
तोड़ देते हैं।
फिर बाबा ने कहा कि जो जास्ती याद करते होंगे वो औरों को भी याद कराते होंगे। बाबा ने कहा कि बाबा ने ये भी कहा कोई तो यहाँ से बाहर निकले तो फंस जाते हैं।
बाबा कहते हैं ना, यहाँ गेट के बाहर माया बैठी है, सुन रही है।
बाबा ने कहा कि बुद्धि में यही रहना चाहिए कि कैसे बहुतों का कल्याण करें। बाहर वाले प्रजा में दास दासी, यहाँ वाले राजाओं के दास दासी बनेंगे। आगे चल सब साक्षात्कार होता जाएगा। तुम भी फील करेंगे बरोबर हमने पूरा पुरुषार्थ नहीं किया है। बहुत चमत्कार देखेंगे। जो अच्छी रीति पढ़ेंगे वही नवाब बनेंगे। बाप कितना कहते हैं सेंटर्स को प्रदर्शनी देता हूँ तो बच्चों को सिखाकर होशियार बनाए, तब बाबा समझें कि बीके सर्विस करना जानती हैं।
बाबा प्रदर्शनी सेट देते थे ना सेवा के लिए, उसकी बात बाबा कह रहे हैं।
फिर बाबा ने टीचर्स को भी बोला कि बाबा समझते हैं टीचर्स मैनेजर्स ठंडे हैं, मैनेजर्स बोल कोई कोई ब्राह्मणियाँ मैनेजर बनती हैं तो दे अभिमान आ जाता है, अपने को मियाँ मिट्ठू समझते हैं, हम बहुत अच्छे चलती हैं, दूसरों से पूछो तो दस बातें सुनाएंगे।
ठंडे हैं।
माया बड़ा चक्कर में डालती है। बच्चों को तो सिर्फ तो सर्विस और सर्विस में रहना चाहिए। बाप रहमदिल दुख हरता सुख करता है तो बच्चों को भी बनना है, सिर्फ बाप का परिचय देना है।
बाबा तो बाबा हैं, तो बाबा सब बच्चों को बोलते हैं, चाहे वो टीचर हैं चाहे स्टूडेंट्स हैं, तो अल्टीमेटली सब स्टूडेंट्स।
बाबा के तो सभी स्टूडेंट्स हैं। आज का वरदान है संकल्प के इशारों से सारी कारोबार चलाने वाले सदा लाइट के ताजधारी भव। जो बच्चे सदा लाइट रहते हैं उनका संकल्प व समय कभी व्यर्थ नहीं जाता। वही संकल्प उठता है जो होने वाला है। जैसे बोलने से बात को स्पष्ट करते हैं वैसे ही संकल्प से सारी कारोबार चलती है। जब ऐसी विधि अपनाओ तब ये साकार वतन सूक्ष्म वतन बने। इसके लिए साइलेंस की शक्ति जमा करो और लाइट के ताजधारी रहो।
स्लोगन है आज का, इस दुख धाम से किनारा कर लो तो कभी दुख की लहर आ नहीं सकती।
दुख धाम में रहते ही क्यों हो? किनारा कर लो।
तो ये थे बाबा के आज के महावाक्यों का स्पष्टीकरण। यदि आपके मन में भी कोई सवाल है तो आप व्हाट्सएप करें या मैसेज करें eight eight two six five double nine three zero nine पर, और हम आपके प्रश्नों का उत्तर प्रश्नोत्तरी कार्यक्रम में देने का प्रयास अवश्य करेंगे। ओम शांति।